कि ये वाला अंडा खाओ गरम गरम असमा ने दे दो दिया ना अरे असमा को कहां आता है अंडा बनाना ये देखो कितना बुरा अंडा बनाया है पूरी जर्दी तोड़ दी और उपर से सारे किनारे जला दिये और अब्भू को देखा था कैसिस की तारीफों के पुल बांद रहे थे उसको तो कुछ भी नी आता पका ना उसको से दिखावे के लिए चमचा हिलाया है खाने में हां मैं तो उसी दिन देखती ही थी जिस दिन रिष्टा लेने गई थी कि बिल्कुली फू अड़ाई गे अम्मी वो मैं जरा ना अजवरे से खरीदे और मेरे स्टाइल के कपड़े बनाए इसलिए एक दो चार तिन तक जाना पड़ेगा मुझे मेर अपाजी बेबी बादिए अपाजी थी जिस वौ थिए कि बढ़ाई गासे से Living बासिथ, पहेँ? कुरें भुझे हाँ बिटा? बासिए है भी बटा? आगा भुझे? बासिख, बासिए मैंचे बो मेंने आगाँ बीठाव Buttigie बिटाँ ये तुम्हारे महीने के पैसे है देखो एक बार के खया लगना कि कारोबार में कभी लगे बंदे पैसे नहीं मिलते किसी महीने ज्यादा किसी महीने कम ये तुम्हारा और तुम्हारी बीवी का काम है कि तुम इसे लगे बंदे अंदास से किफाशारी और समझदारी से खर्च करो वैसे तो ये तुम्हारा और तुम्हारी बीवी का आपस का मामला है लेकिन मेरा मशवरा तुम्हें यही होगा कि तुम इन पैसों में से कुछ पैसे अपनी बीई को देडिना ताकि वो जो खर्च करना चाहिए वो खर्च कर ले लेकिन उससे कभी इस चिल्सले में सवाल जवाब मत करना ठीक है जी अबू ओके जाव शावाश से थेंक्यो अगर तुम भी उनको उनी की तरह जवाब दोगी तो फिर तो रोज रोज गर में लड़ाई होगी ना अब देख लिया तुमने लेकिन मैं आपकी ताना दप करनी रह रहे है हाँ तो कोगल कह रहा है आप कर रहो बोलो जो भी कहने मेरे मूँ बोलो मेरे पीट पीछे मेरी कोई बुराईया नहीं करती हूं मैं आपके पीट पीछे कोई बुराईया नहीं करती हूं मुझे कोई जरुवत नहीं है आपसे बात करनी कि आप मुझे लड़ने का महाना क्यों डूमती रहती हैं मैं जो पी कहती हूं ना सामने कहती हूं मुँ पे कहती हूं तुमारी तद तुमारे मुझ लगने का बढ़ी यहीं कहीं से तराती शकल, कोई कुलो पैतरा हैं कहीं की जैसी भी हूँ आपसे लाग दर्जे बहतर हूँ देखा, देखा, कैसे जबान चल रही है इसकी? अरे मैं तो पहले ही दिन समझ गई थी, इन दोनों मा बेटियों को देखे देखे बहुत ही चलाग, खुश्यार और फूर किसन के ओड़ी आपसे पहले भी काई मेरे मा के ओपर मत जावा करें जाओंगी, एक पारणी हजर्दर मत जाओंगी, दसर जबर मत जाओंगी, सो हजर्दर मत जाओंगी तो मैरे कौसे जूट कहजिये जूपराणी अपारणी तुमारा है तो मैं अपके मा को बोलूंगी बोल के जखांग गुदी सथा जबान कहलोंगी अजरा, क्या बड़ा तुमें? अम्मी, इनके साथ मसला क्या है? मैंने इनको कुछ नहीं काई है, मुझसे क्यों लड़ रही होती है अरवक्त अच्छा, कुछ नहीं कहा, तो फिर यह कौन कह रहा थे कि भावी हत्ते सो खड़ जाती है मैं बता हु, हत्ते सो खड़ नहीं किसको कहते है हातो, आपकी अम्मीन आपको यही सिखा है ना कि असुसराल में जाकर जाहिलों की तरह लड़ो मेरी मान मुझे यह भी चिखा है कि किछ का भू किस तरह तोड़ था है मैंने कोई बुराईया नहीं कि मुझे कोई शॉक नहीं अपकी बुराईया फड़ने का अपनी हद मेरे ना हद मेरे तूम्हीं अट आख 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 हातों जो कुछ में कह रही थी उसका अम्हीं बुसाहर है तो करके दिखा रही है अजय कोई तोड़ दो कि तो पहें पुजी चान की जाहिल वरत बस चलो आओ इतरा कैसे कोई जाना किया आपने इनके साथ अतने साथ अच्छा आप उसको फोन करके बताओंगी नहीं जो बत तमीजियां किया है ना पानी प्योंगी पानी लाते हैं अच्छा भाई ये वला देखें आप अच्छा लगिए गाए ये नो को दूसरा डिजाम पर तो अच्छा ये वला देखें लो ओके राफिज अच्छा ये वला देखें अच्छा बढ़ाए ये वाओ अच्छा आपकी दूए रंग ले आई अच्छा अच्छा बटाया था ना कंपनी में इंट्रिविव देने आई था वहाँ से आज मोझे अपॉइंटमेंट लेटर मिल गया अरे वाँ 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 तो खाऊंगा मैं अश्वाग भई जुरह इंको दिखाना मैं यारू ठीक तो यापको दिखा रहा है वाँ भई आज तो टशन ही अलग है अल्ला का शुकर है यार जॉब हो गई पंदी का करियरी मंटाई नैशनल कंपनी में शुरू होना तो बात ही अलग होती है भाई अब एक काम करो अच्छे बच्चे को तेना ट्वीट दे दो हमें आहां भाई क्यों नहीं वैसे भी तुमारी और भाबी की तो शादी की दावट डियू है मुझ में तो किसी अच्छी सी जगह पे चलते हैं खाना-गाने मेले फ़रज से तो पूछ में दो हाँ तो अभी कॉल करके पूछो ना मैं तो कह रहो आज रात को ही कहीं चलते हैं अच्छा पूछता हूं मैं कसी अच्छे से रेस्टोरांट चलते हैं आज और डिलर मेरी तरफ से पूछ तो लेने दे हलो अस्तामलेकूं क्या कर दियो इस घर में इंसान कर भी क्या सकता है सर दिवार पे मारने के लावा क्या हुआ है वासिफ मैं तुम्हें बता रही हूँ अपने घरवालों से कहो अजरा भावी को अपनी जबान में समझा आते मैं बहुत बर्दाश्ट कर चुकी हूँ अगर हुआ क्या है वो ही ना अजरा भावी मुझे से लड़े जा रही है बगैर किसी वज़ा के अच्छा तुम रिलेक्स हो जाओ मैं घर आके बात करता हूँ अला आफिस पीछे को गई है मुझा क्या हुआ है खैरियत है कुछ नहीं बस बड़ी भावी और फरत की बीच में कुई अनबन होगी है चलता रहता यह यह यार मसला नहीं है अगर आज नहीं हो सकता तो किसी वीकेंड पर कड़ लेंगे हाँ मैं पूछ के बता दूंगा तुबहें जैसे कुछ सीरियस तो नहीं है नहीं नहीं कुछ सीरियस नहीं है सब ठीक है अब यह देख अनम व्याद है मेरे स्टेटिस पर कॉंगराट्स का मेसिज है सब सोची रोंगे यह अचानक जौब ब्रेन प्रदिस में कैसे लग गई वैसे इतना अचा भी नहीं जितना नुम गधारी नहीं क्यों इतना मज़का है अजब अगनी दफाएंगे ना बाभी और वासे बै को साथ वेका है वासे बै नहीं आएंगे क्यों नहीं आएंगे वो शादी के बात बहुत चैनी होगा है हर वक्त उलज़ते रहते है हाँ लगन इनकी शादी होई भी तो कि इतनी टेंशन वाले मोखर में ठीक है लेकन लेकन क्या तो शुपते नहीं क्यों ऐसा लगता है कि फरेंद भावी पर अज्रा भावी की तरह है कि अगय जादी क्यों ऩ football फ gehe क्यों जादी क्यों देन गादी की म मुव तुट बंप स्वा क्यों क्यों आयुठक हुश बंभछअ जादी day पुश बंभबबबबब इन скорееạnh वाल्वा क्यों 28 कि अवा़ है झाल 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 उन दोनों को कबस कम कारखाने में बैठने का वक्त मिलिया अब वो आज मैं जली घर सला जाओं हाँ चले जाओ जरूर जाओ बगर देखो आज तुम पैसे मिले न तो तुम कुछ लेके जाना घर बीबी के लिए कोई चोटी मुट न चीज़ है क्योंकि चीज से को फरक्त नी बड़ता है असल मैं तो बीबी को यह इसास होना चाहिए कि उसका मिया उसका खयार रखता है ठीक है फिरको अबू ले जाओंगा लाओ टेंक्यो अबू अश्वागवी बाभी नेक्स टाम आप भी आमारेसा चलेगा और बर्गर खा के बताएगा क्या आपको क्या लगा इसको तो अच्छा लगना नहीं इसके जेब से पैसे जो जा रहे है बाभी इसको बस महंगी जिगा पे बैठके खाने का शौक है चाहे टेस्ट अच्छा ह हो या ना हूँ मैं पको सच बता रहा हूँ इससे अच्छा गली का कोने का बर्गर है चुपो जाओ तुम दोनों ऐसे घर में कम मसले यह तुम लों के बर्गर का मसला भी शुरू हो गया है क्या हुआ है फरहत और अज्रा भावी की लड़ाई हो गई है फर आप बीच में कही होंगी ने भाई इस बार तो मैं खामोशी से खड़ी सिर्फ सुनती रही है और लड़ाई किस बात प्यूए है असरा भावी को भी कोई बात चाहिए होती है लड़ने के लिए है मैं तो वासिफ का सोच नहीं है जमाल भाई को तो आदत हो चुकी है ऐसा नौ के वासिफ वापस आया तो वासिफ और फरहत की आपस में बहस चुरू हो जाए है मैं तुमसे कह रहा था था ना वासिभाई ऐसी ओफ नहीं रहते है हां मी फोन किया था हां फोन पर मिस कॉल डेकी तो मैं तो परिशान हो गई कि आज अजरा ने कैसे फोन कर लिया तो हर वक्त सुसराल में गुसी रहती है मा को पुछती भी नहीं अच्छा जादा चिकनी चुपड़ी बाते करने की ज़रूरत नहीं है अच्छा हां आए नहीं ना तुम लोग मेरे देवर की शादी में दिख लाओ नहीं ना अपनी अ अपने देवर की शादी में बुला तो लिया उसनों तो अपने साले की शादी के ख़ब नहीं लगने ती हमें है वो तो अमबर ने लेख लिया फेस्बूक पे तस्वीरों को तभी तो मुझे पता चला के नवाबजादे ने साले की शादी में बुलाया ही नहीं है हाई बूल जा भी अविया भूल जा भी अविया भाते तू तो बस यह की बात पकड़के पिछे पड़ी रहती है हाँ भूल गई हूँ जभी तो फोन किया था मैंने वह मैं उमर की सालगीरा कर रही हूँ तो तुम लोग आ जाना कर रहा है सालगीरा जरूर आएंगे हाँ हाँ मैं बता दूंगी जब तारिक्त होगी तो बता दूंगी कौन सी तारिक को कर रही हूँ लेकिन वह माई को कह दे ना कि मैंना एक साइकल की तस्वीर रजींगी, वो शारजेव की साइकल है, बिल्कुल वैसी ही साइकल चाहिए हो उमर की सालगिरा पर उसका तोफा मुझे है, शारजेव की साइकल हुई थी उसके मामु ने उसको बड़ी जबरदस साइकल दी है, अब मैं चाहती हूँ कि मेरे ब कल देगा, तो सालगरा में बुलाओंगी, वर ना तुम लोगों मैं सालगरा में नहीं बुलाओंगी, ऐसे ना हो कि आओ, पांसो रुपय का लिफाफा हाथ पे थमाओ और बोटिया खाके चले जाओ तुम लोग, ठीक है, मैं बख़त, अभी तब लालत देश्वाइश्व कि इतनी एफोश ती मैं, मैं अभी आगो से बात करके, तकि मैं अज़ा भाबी ने तुम इन तुम एगी सारी खुशी खारत करती, तो मैं पता है, मैं मुझ से पूछ भी रही थी ती कि तुमारे सुसराल वाले, तुमारा खयाल रख रहना है नहीं रख रहे हैं, नहीं कुछ नहीं बताया, वरना वो परिशान हो जाती, क्या बताती मैं उनको, कि अज़रा भापी तो मेरे सामने से खाना तक उठा के ले जाती है, तो इन अच्छा किया कर अँड़ी को कुछ नहीं बताया, रहत अपना मूट तो अच्छा करूँगा, मैंने कोई जान के तो मूट खराब नहीं किया न वासित, को इतनी जाहिलों की तरह लड़ी होती है, किसी का भी मूट खराब हो जाए, और अजीब सी बात यह है, कि तुम्हारे घर में उन्हें कोई कुछ कहता भी नहीं है, अस्मा भाबी भी खड़ी थी, अम्मी भी खड़ी थी, लेकिन मजाल ह वो खड़ी की सुनती का है, अजरा भाबी, तुम्हारे ने पहले भी समझाया था, कि जब वो कुछ बोला करें, उन्हें एग्नोर किया करो, ये बहुत अच्छा है, हर बात पर उन्हें एग्नोर करो, तुम लोगा ने यही करकर के, उन्हें आदतें खराब किया है, अम्मा अम्मार, तो सुनती नहीं है लड़की, क्या है अम्मी, एक काम कर, वो शाजएव की जो साइकल है ना, उसकी तस्वीर केंच और नानी को पहच दे, क्यों, तेरे वकार मामुजय है ना, ओमर के सालिया पर बिल्कुल वैसी साइकल देंगे, नहीं नहीं आदे, अच्छा जा जिल्दी आ गया, जरूर शुडली ने ना, फोन करके बुलाया होगा, बड़ी तेज है, एक काम कर, जा जारा कान लगा के बाते हैं तसन, क्या बाते हो रही है अनके कमरे में, मैं नहीं चाहरी, मुझे रैसी पढ़ने है अभी अप्यों, जा जाके, देख क्या बाते हो रह होती है, पढ़ना है मझे, अच्छा वह सब छोड़ो, इदे को तुम्हार ले क्या लाया हूँ, डोनल्स, यहां से तुम्हारे अबू लाते थे थे हैं तुम्हारे लिए, वही से लेके आया है, खाओ ना, खारी, अब मैं तुम्हा पहले मी समिगा था, कि अजरा बाबे की आदत है काल लिगा के बाते समये, तो क्या करें हो, इशारों की जबान बात करना स्टार्ट करें, यह मैं काम करती हूं तुम्हें मैसेज पर बता देती हूं कि मुझे क्या कहना है तोंसे, हर वक्त इसी डर में बैठा रहा है बंदा कि वो सुनना ले बातें, बलकि मुझे तो लगता है, बेड़े खड़ी भी सोनी में रिखोंगी मैं, अच्छा, क्यों परशान हो रही है कोई नहीं सुनना बातें माले है इस तो कि तुम्हारे ले क्या लाए हूं? यह तो मेरे ले लाए हूं बहुत अच्छा है, थैंक यू और यह लो, तुम्हारे महीने का खर्चा है यह देखो यह तो सिर्फ आट हजार उपए तुम्हे महीने का कितना खर्चा मिलता है? शादी से पहले यह की दस-पंद्रा हजार उपए मिलते थे लेकिन अब हम पूल नहीं बढ़ा दी है अब 35 जार उपए दी है बस इत्पे पैसे? हमारे लिए तो काफी है ना और वैसे भी हमने कौन सा बिल पे करने होते है क्या राशनल वाना होता है और नसीर भाई और जमाल भाई को भी इतनी ही पैसे मिलता है नहीं उने ज्यादा मिलते है इनके बच्चे है उनने स्कूल की फ्ञेर नहीं होती है आगे मिलपर कड़ने होते है पर भी तुम्हे मालूम तो होना चाहिए मैं तो कहते हूँ हर चीज का हषाब किताब रखा परो हर चीज का हषाब तो अबू रखते है तो बैसे हिरे जर फिर नहीं से सपारी खोड़ील। मेरी शादी के साद्य करा मेरे भायोने तो एक अः बुस्क आगे है अच्छा थोड़ीऊ ऐा लग경 हो अच्छा दुपस hunter टेज़ जा गाई पानों अच्छा – Amoo to lut big ahad का यपया अगा यहाँák तेंक चुब अमूल सहीव खाओ अमारी क्लास का सबसे ब्रिलियंट और फोकस लडगाता ही है तो आप इनकी सीवी फोवर्ड यू नहीं करते हैं? अरे भाबी मैंने तो इसको कितनी बार का आए कि मुझे अपनी सीवी फोवर्ड कर दें लेकिन यहीं नहीं मानता जित पर अड़ाव है इसकी तो माशालला से जीपी ए ऐसी इसका तो यू हो जाएगा कंपनी में अबाजी बेबी बेबी बादे पर जाएगा कि मुझे अपनी अवाज रबात करे थे कि मुझे कुछ आवाजी नहीं उपर से वैसी खरह चाची को पता से लिए कि आप खान लगा के उनकी बाते सुनती है उन्होंने तो खिल की भी खोल की देखी वो तुम्हे सही वक पे निकल कर आगई वरना आज तुम्हें जाती आपको पता है चाची चाची के लिए डोनट भी लेकर आये और आप मुझे भी खाने का दिल कर रहे हैं अब फिकर है तुझे भी डोनट जरूर मिलेगा क्या सोचनी है बाप क्या सोचनी हूं कि कैसे लागे दू तुझे सोचनी है सब कुछ मैं सोचू तुद्धियो से दिमांग शला लिया कर मेरा तो नाम दूबएगी तू बड़े हो कर अभी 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 आप से जाधा देनी थी उमेना दोस्त था ना युनिवर्स्टी का अली हाँ उसने मेरी और फरद की दावद रखी है तो कद हम दोनों चले जाए हाँ हाँ जरू जाओ क्यों नहीं अमी आप से एक बात भी गढ़ने थी बताओ अमी अजवा भाबी को समझाय करें कि फरद से मत लड़ा करें बात बात पर लड़ाई करतें देखो बिटा मैं उसे जरूर समझाओं लेकिन फरद अगर मुझे मौका दे तो वो भी तो ऐसे उसे जवाब देती है अमी फरद तो मैंने समझाया है कि अजवाब भाबी को मत जवाब दिया करें अगर कोई ऐसी बात पूरती भी है तो अमी को बताया करें तुमने जरूर समझाया होगा लेकिन उस पर कोई असर नहीं हुआ अजवा के बराबर उटरती है वो अमी लगि छुबी तो अजवाब भाबी करती है ना एर यह तो तुम्हे तुम्हारी बीवी ने बताया हैं呢 हो सकता है कि ऐसा ना हो अमी आप तो ऐसे कह रही हैं जैसे मैं अजवाबभी को जानता नहीं देखो बेटा, मैं आत्रा का दफ़ा नहीं कर रही हूँ लेकिन मैं ये कहूंगी, कि तुम्हारी बीवी ने आकर तुम्हें बताया उसने अपना दिल हलका कर लिया, बहुत अच्छी बात है लेकिन फिर अप तुपे सोचना है ना, कि तुमने क्या करना है तुमने उसको समझाना है, कि इस बात को आगे नहीं बढ़ाना घरों में रोज मर रहा है, ऐसी चिक चिक तो होती रहती है ना अगर रोज रोज लडाईया हूंगी, उनको मैं सुलजाओंगी तो मैं दोनों की सुला ही करवाती रहूंगी रोज ठीक है रिम्याद, है ना अरे वासे, भाई तुम दोनट लेकर आये थे तो अब एक दो भाईया हमारे बच्चों के हाथ पे भी रख देते हैं अब वो देखो अंबर को जरा, मूह बस और पड़ी है, कह दिए कि दोनट खाना है मुझे बात साफ सी है भाई, जमाल अगर कोई चीज लेकर आते हैं ना, तो इतनी लाते हैं कि पूरा टबर वैट के खाता है अमी, आप जरा वलीद से बोलें कि अंबर के लिए डोनट लेकर आये ताके उसका मूट थोड़ा ठीक हो बाभी में बाभी रखे हो यह मैं लेकि आता हूँ रहने दो, रहने दो, अपने कमरे में ही पढ़ने रहने दो, हमेंनी चाहिए तुमारी बीवी की खेराद, देना थे तो पहले देते बाई, हैं, मैं लोनट लाके देता हूँ देखो बिटा, जब भी कोई चीज लेकर आओ, सब के लिए लेकर आओ, अब तुम खुद सोचो, अगर ये बात मैं जमाल के साथ करूँगी, कि इसने किस तरीके से बात की है, तो इसने तो बात को ऐसे गुमाना ऐसे गुमाना है कि बस, बात गुमाने में तो इसने जैसे पीएश्डी किया है उससे तो कुछ भी नहीं हुआ, मेरी साथ तो वैसे हट्टी कट्टी बैटी भी है, खाजी तक नहीं आई उसको बहुत सख्त हसार बांदा है उसने अपने गिर्द, असार को तोड़ने में वक्त लगेगा बिल्कुल ठीक कह रहे हैं आप, उसने सिर्फ अपने गिर्दी नहीं, बलके अपने सारे बेटों के गिर्द भी सार बांदा वाए, चानों बेटे ना उसकी बुठी में है एक कावीज ना वो मेरी जो देवरानी ना फरत ना में उसका, वो सीमा बड़ी तेज हैं उसके लिए भी कोई कावीज जर्दे ना रखने के लिए जैसे आपने मेरी सास के लिए दिया था काली राक, काली सुभाँ जिता वे सकत केह बीस, जिताविप तर केंडर रातुन हुँ… ... हाद हूख dedim पाद्स विधर चांथनों इन कॉइलों की दहकान में अपनी सास की उत्रण जला दे भर बेक ओजना है पूर जा रहे जा रहे हैं अरे अम्मी यह असमा कहा है ना कमरे में ना किचन में कहीं गई हुई है क्या वो फरत को तयार कर रही है वासिफ के दोस्त अली ने वासिफ को और फरत को खाने पर बोलाया भाई इससे खाने वाने गूँने फिरने कब खतम होंगे अब आपने खीर की रिसम करवा दिये ने इसकी तो काम पर लगा है इसको गूमती रहती है हर वक अहां कल कहूंगी उससे हां अम्मी मुझे आपसे बहुत जरूरी बात करने थी हां बताओ मैं कह रही थी वो आपको याद है मेरी खाला की मामों के जो भाई थे उनका जो साला था अरे जवान था बिल्कुल कल रात उसकी मौत हो गई पाईस साल का जवान लड़का था यूं हार्ट अटेक हुआ यूं उपर तो कहने का मकसद ये था कि आजकल जवान-जवान मौते हो रही है तो मेरा मकसद कहने का ये था कि आजकल ऐसी मौते हो रही है तो कुछ नहीं पता किसी का कौन कब चला जाए कब आपकी आखिया बंद हो जाए हमें क्या पता मैं चारी थी कि आपका जो जेवर है ना ऐसी पड़ा रह जाएगा वह अपने जाने से पहले सारी बहूं में तक्सीम कर दें और वलीद की बीवी के लिए भी रख लें आप मैं आज जेवर की तक्सीम के बारे में क्या सुची है भाई आप भी जाना हर बात के उपड़ना एक सोने की चीज निकाल के वाजसे के दुरन को पकड़ा देती है सारा सोना ऐसी खतम कर देंगी आप ठीक है मैं आपको पसंद नहीं हूँ इसलिए आप मुझे नहीं देती लेकिन मेरे बच्चों को गया कुसूर है उनका तो बराबर का हग बनता है न अब कल को अंबर की उमर की शादी होगी तो उमर की दुलहन को मैं दूंगी न अंबर को दूंगी न यही दूंगी न जो आप मुझे देंगी मेरा सारा सुना उनी का तो है और किसका है तुम्हे मैं पहले भी बताया था और समझाया था कि सबसे अच्छा तुम्हारे साथ हुआ है तुम सबसे पहली बहू थी इस खट की मेरे पहले बेटे की दुलहन थी ये तुम हर चीज में मुकाबला क्यों ले आती हूँ देखो अजरा हवस और हसद बहुत बुरी चीज है हदीश में बहुत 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 है और चीज में देखो और छोड़ा ना यह थोड़ा सा ब्लशन लोड़ना कर दें वासिफ आता ही हो का अहां बस हो गई ना अजर बताएं कैसी लग रही हूँ बहुत प्यारी लग ज़िए एसे ही तेयार रहा कु आच्छा ओ अम्मी को भी दिखाओ आज़ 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 अज़ग अज़ग अच्छा बड़ी चीज बात है अम्मी मेरी रफा में आपको सब कुछ याद आ जाता है पूरा बहुत द प्रभाओ प्रभाओ पियारा जोडह आथ है हाई मेरी अम्मी है तो वही जोडह नहीं है जो हम डोनों ने एक साथ ली था इसके लिए मैं आपसे कह बुझे थी तूरा ले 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 लेजु लेकिन आपके लिए नहीं इतना महाँग जोड़ए क्या थोरत इसकी एम्ह में जोड़े जिल्णू रास्ते में किसी पकीर को दे देना और जाने से पहले कामे में भी कुछ पहन देना जी पहनती है जाओ पेठा, फेर से जाओ आजो भई, किचन में बहुत रहाँ है वाफसेट मूगी हमें असलाम अलेकूम असलाम अलेकूम असलाम अलेकूम वाफसेट ब्रहु अमसना, मिल्कुल ठीक है कैसे आप मैं ठीकूं भाभी आपके सीन अल्ला का शुक्र और प्रीस, आवसेट यार, इतनी बड़ी जगा पर बुलाने यह क्या सो होती तुम कहीं पर बुला लेते हैं, हम लोग आजाते हैं यार, तुम्हें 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 कहीं पर भी बुला के खिला देता ये सारा प्रोटोकॉल तो भाभी के लिए अच्छा से मुबारिक बात दो, माशाललह से इसकी मल्टाय निश्र कमनी में जॉब हो गई है अरे, माशाललह, कॉम्रेचुलेशन्स तेंक यू बाभी मेरा ख्याल है बाकी की बात है तो करते रहेंगे पहले कुछ और्डर कर लेते हैं वेटर ये लीजे आप लोग भी तो बताएं आप लोग को क्या खाना है बाभी, प्लीज आप बिल्कुल भी तकल्फ नहीं कीजिएगा दिल खोल के और्डर करना है आपने यूनिवर्स्टी में मेरे पैसो से समोसे काता था और देखो यहां तुम्हें इंप्रेस्ट करने के लिए कैसी बड़ी बाते का रहा है अरे इसलिए तो तुम्हें ऐसी जगह पे बुला है ताकि एक ही बार सारे समोसों का हेसाब बराबर कर दूँ बाभी जार तंग तो नहीं करता है यहां सुरी सर इस्क्यूज मी आपकी बाइद यह ना गेट पर खड़िए एक मिटिकली आज़ेंगे मैं दर्वा बाइक साइट ने करके आए आपकी सालरी कितनी है भाभी अभी स्टार्टिंग है तो ठाहिलाग है आगे कहने के छे महीने बाद सालरी भी बढ़ा देंगे और गाड़ी भी देंगे हुआ है किसा लगा आपको बाबी? काफी अच्छा गाना है साजद और राबिया याद है? हाथ धूके मेरे पीछे पढ़ गए रोजाना कॉल करते है मुझे कि मेरी सीवी फोवर्ड गर दो अपनी कमपनी में अब तुम खुद बताओ उनकी जीपीए इस लाइक थी कि मैं उनकी सीवी फोवर्ड गरूँ वैसे वासिफ तुम्हारी क्या जीपीए थी? इसकी इसकी वावी 3.9 थी मुझे भी ज्यादा हमारी क्लास का सबसे ब्रिलियंट और फोकस लड़काता ही है तो आप इनकी सीवी फोवर्ड क्यों नहीं करते हैं? हरे भावी मैंने तो इसको कितनी बार काये कि मुझे अपनी सीवी फोवर्ड कर दे लेकिन यहीं नहीं मानता जित पर अड़ावे इसकी तो माशालला से जीपी ऐसी इसका तो यूँ हो जाएगा कमपनी में नहीं वे अपने फैमिली विजर्ट पसाई अच्छा काम है खुद का विसे बाभी इनका डिजर्ट मैनियू भी देखें बहुत कमाल के डिजर्ट से इनके पास मैं यह कह रही थी उमर के लिए साइकल ले आएं आप अब शाजेब को उसके मामों ने साइकल भेजी है तो उमर के पास भी तो होनी चाहिए न ठीक है जमाल से कह दूँगा अरे नहीं भाई जमाल से तो मैं खुद भी कह सकती हूँ उमर के लिए साइकल आप लेकर आएंगे इस तरह बंद होगा ना अजरा का मुए कमाल करेव कमाल यदि अब मुझे यह साबित करना पड़ेगा अपनी बहू के सामने कि मैं पोती पोतियों से मुवबब करती मुझे यह करना पड़ेगा चलो ठीक है ला दूँगा मैं अच्छा राणना डिनर फरत तुम्हें क्या ज़रती अली से कहने की कि मेरी स्टीवी फॉरवर्ड कर दे तो मैंने कुछ गलत कहा गया मेरी ना सेल्फ टीम हर्ट हुई है हम आपन डिनर करने कहते ना कि जॉब मांगने वासिफ इसमें सेल्फ स्टीम हर्ट होने वाली क्या बात है सेल्फ स्टीम तो उस वक्त हर्ट होनी चाहिए थी ना जब अब्बू ने तुम्हारे हाथ में 35,000 रुपीज रख दिये थे सैलरी का कहकर उस वक्त तो तुम बिलकुल सही थे तुम्हें पता है अली की कितनी सैलरी है धाई लाक रुपे तो मैं क्या करूँ उसकी धाई लाक है या तीन लाक है मुझे बताओ मैं क्या करूँ दुकान में जाना है छोड़ दूँ जॉब करना स्टार्ट कर दूँ एसा ही करो तुम्हें एसा ही करना चाली देखो मैं जानती हूँ तुमारे अपने घर का काम है यह लेकिन तुम किसी अच्छी जगा नौकरी करोगे किसी मल्टाए नैशनल में काम करोगे तो हम नए लोगों से मिलेंगे यह हमारा लाइफस्टाइल चींज होगा वासिफ यह तो हम दोनों के लिए अच्छा है ना अच्छा मेरी बात सुनो तुम्हें नौकरी नहीं करनी मत करो लेकिन एटलीस ट्राइज जरूर करो तुम्हें मालूम होना चाहिए कि तुम्हारी मार्केट वेल्यू कितनी है और मैं तो समझती हूँ घरवालों को भी पता होना चाहिए कि तुम्हारी क्या वेल्यू है तुम समझ रहे हो ना कि पता है कि तुम्हें चलरों कि तुम्हें प्तुम्हें यदो't अध़काई बाटिव बता है बाटिव तुम्हें बाटिश